हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सब? I hope you guys are doing good. तो बेटा आप लोगों को ये टाइटल देख के तो समझ में आ ही रहा होगा कि ये वीडियो उन बच्चों के लिए है जो कि neet 2024 को एम कर रहे हैं। अब क्योंकि आप यहाँ पर आ ही गए हैं तो I am sure आप इस 2 ईयर की जर्नी के लिए मेंटली तो प्रिपेयर हो ही गए होंगे, क्योंकि कोई भी जंग जीतने से पहले ना उसको दिमाग में जीतना पड़ता है, उसको मन में जीतना पड़ता है, ठीक है। तो अब ये लॉन्ग जर्नी होने वाली है, पर I am sure हम लोग मिलके मेहनत करेंगे और सफलता तक ज़रूर पहुँचेंगे, हम ज़रूर सफल होंगे। क्योंकि वो कहते हैं ना कि जो लोग मेहनत का साथ नहीं छोड़ते सफलता कभी उनका हाथ नहीं छोड़ती। तो मेहनत करते चलेंगे, मिल के मेहनत करेंगे और सफलता तक ज़रूर पहुँचेंगे। और इस 2 ईयर की जर्नी को स्मूथ बनाने के लिए और एंड तक आपके साथ चलने के लिए और एंड में सक्सेस पाने के लिए आप लोगों के लिए उम्मीद टीम आपको पता है एक नया बैच लेकर आ गई है, that is your Safal batch. Safal batch आज स्टार्ट हो चुका है, इंट्रोड्यूस हो चुके हैं आप अपने दोनों टीचर्स से, आ, सुमित सर जो आपके फिजिक्स एजुकेटर हैं एंड शुभम सर जो आपके केमिस्ट्री एजुकेटर हैं। और जो लोग अभी तक मुझसे इंट्रोड्यूस नहीं हुए हैं, I am Nitika Batra, your biology educator. तो हम लोग मिलके आपका सफल बैच शुरू करेंगे और हम अच्छे से डिटेल में हर एक चीज़ यहाँ पर कवर करेंगे in 2 years for NEET 2024। अब क्योंकि ये 2 इयर्स की जर्नी है तो मोस्ट प्रोबेबली आप लोग 11th class में होंगे और आपके दिमाग में बहुत सारे सवाल होंगे कि किस तरीके से पढ़ना है, किस तरीके से स्कूल के साथ हमको अपनी प्रिपरेशन बैलेंस करनी है, कितने आवर्स हमें अभी एक दिन में देने चाहिए ताकि एंड तक हम लोगों पे लोड ना इंक्रीज हो। अब अगर हम नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं और नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स किस तरीके से बनाएं ताकि हमें रिविजन में हेल्प हो, क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करें, एक दिन में कितनी करें, ऐसे बहुत सारे सवाल आप लोगों के दिमाग में आ रहे होंगे, मैं जानती हूँ। तो इन सभी सवालों का जवाब आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है, इसीलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आगे चलते हैं और देखते हैं कि ये बैच आपके लिए क्या-क्या केटर करेगा, आपको क्या-क्या प्रोवाइड करेगा और किस-किस वे में आपकी हेल्प कर सकता है। एक बेसिक स्ट्रक्चर समझ लेते हैं कि ये कोर्स किस तरीके से चलने वाला है ताकि आप लोगों के लिए भी साथ-साथ में चलना आसान हो और आपके दिमाग में भी एक क्लैरिटी बनी रहे, है ना। तो बेटा आपके सफल बैच में जो जो चीज़ें कवर हो रही हैं आप देख लीजिए। सबसे पहली चीज़ NCERT based handmade notes. देखो हम समझते हैं कि 2 इयर्स का टाइम है, 2 इयर्स बहुत इनफ टाइम होता है, लेकिन यहाँ पर जो गलती मेनली हो जाती है वो ये कि हम इनिशियली इतना ज़्यादा भटक जाते हैं, इतनी ज़्यादा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं कि लास्ट में उसको बाइंड अप करना मुश्किल हो जाता है, उसको एक साथ कलेक्ट करके रिवाइज करना मुश्किल हो जाता है। तो I know 2 years का टाइम है, बट फिर भी हमें NCERT सेंट्रिक ही रहना है क्योंकि हम जानते हैं हमारा एग्जाम NCERT सेंट्रिक है, तो हम NCERT की आउटलाइन के अराउंड ही चलेंगे, जो हमारा काम है वही करेंगे क्योंकि वहीं से क्वेश्चन आना है। अभी वो चीज़ पढ़ेंगे तो एंड में रिवीजन करने में हम लोगों को आसानी होगी। और हर एक चीज़ आपको हाथ से लिख के पढ़ाई जाएगी। आपने अभी अगर सुमित सर और शुभम सर के लेक्चर्स देखे होंगे, आपने उनको अटेम्प्ट किया होगा तो आपने देखा होगा हम एक एक चीज़ लिख के आप लोगों के साथ पढ़ेंगे, आपको नोट्स प्रिपेयर करवाए जाएंगे, पूरी की पूरी NCERT उन नोट्स में आप लोगों के लिए उतार ली जाएगी। और आप जानते हैं जो 5% पार्ट एनसीईआरटी से एक्स्ट्रा आता है वो भी हम वही ले लेंगे। तो एनसीईआरटी तो आपकी कवर हो ही रही है, एक्स्ट्रा भी वहाँ पर आ रहा है, तो आपकी पूरी की पूरी एनसीईआरटी को ही नोट्स में उतारा जा रहा है। और नोट्स में आप जानते हैं रिवाइज करना ईजी होता है, पर हम प्लस हम हर चीज़ कंसेप्ट के साथ वहाँ पर पढ़ते हैं, तो ओवरऑल आपकी चीज़ वहाँ पर थ्योरी कंप्लीट हो जाती है। लेकिन हम जानते हैं कि थ्योरी से तो काम चलता नहीं है, सिर्फ थ्योरी से काम चलता नहीं है, तो आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए पूरा इंतजाम, पूरा बंदोबस्त यहाँ पर कर दिया गया है। जैसे ही आपका एक लेक्चर खत्म होगा बेटा, एक लेक्चर या एक चैप्टर मैं कहूँ, जैसे ही आपका एक चैप्टर खत्म हो जाएगा, एक एंटायर लेक्चर आएगा that will be dedicated to question practice. जैसे आपका मोल कंसेप्ट चल रहा है केमिस्ट्री में, तो जैसे ही वो आपका चैप्टर कंप्लीट होगा इन वन और टू लेक्चर्स और टू और थ्री लेक्चर्स, फोर्थ लेक्चर आएगा जिसमें सर आपको खूब सारे खूब सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाएंगे, है ना, ताकि आप उसके जितने भी एरिया से क्वेश्चन बन सकते हैं आप हर एक पॉसिबल क्वेश्चन वहां पर देख लें, ठीक है। और हमें क्वेश्चन प्रैक्टिस में क्या इंक्लूड करना होता है, पीवाईक्यू एंड एग्जाम्पलर। उसके बिना तो क्वेश्चन, उसके बिना कोई और क्वेश्चन प्रैक्टिस कंप्लीट नहीं है, क्योंकि आपको प्रीवियस ईयर का पैटर्न समझना बहुत ज़रूरी है। जो भी नीट का एग्जाम है बेटा समझिए, जो भी नीट का एग्जाम है वो एक पर्टिकुलर पैटर्न फॉलो करता है। क्वेश्चंस वहीं से रिफ्रेम कर कर दोबारा आते हैं, नए क्वेश्चंस नहीं बनते, कोई नए क्वेश्चंस नहीं होते, बस एक से एक एग्जाम से दूसरे एग्जाम में क्वेश्चन ट्रांसफॉर्म किए जाते हैं। तो अगर आपने पीवाईक्यू देखे होंगे आपको आइडिया होगा कि किस पोर्शन से ज़्यादा क्वेश्चन बन रहे हैं, किस तरीके से बन रहे हैं और कहाँ पर आपको फोकस करने की ज़रूरत है। तो आपको पीवाईक्यूज एंड एग्जाम्पलर्स भी करवाए जाएंगे। प्लस जैसे ही आपका लेक्चर होगा एवरीडे आपको डीपीपीज भी मिलेंगे, आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए वहां से भी क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो जो 360 डिग्री कवरिंग करनी है ना हमको, हम पूरी यहाँ पर करेंगे। आपकी थ्योरी कंप्लीट होगी, जहां से भी चीजें आ सकती हैं, एक जगह पर आपके सारे नोट्स इकट्ठे होंगे, रिवीजन आपके लिए आसान हो जाएगी। नोट्स कैसे बनाने हैं वो आप हमारे साथ ही सीखेंगे, क्योंकि हम आपको हाथ से लिख के नोट्स बनवाएंगे, क्लास में सब कुछ याद करेंगे और क्वेश्चन प्रैक्टिस भी भरपूर करेंगे। तो भाई इससे ऊपर तो कुछ हमारे पास रहेगा ही नहीं जो हमें रोक सकेगा नीट को क्रैक करने से। तो neet 2024 तो हमारा है, 100% हम लोगों का ही है, ठीक है। उसके सिवा यहाँ पे बेटा आपको क्या मिल रहे हैं, वीकली टारगेट्स। अब हम जानते हैं कि जब आप आ, कोई भी प्रैक्टिस शुरू करते हैं, कोई भी प्रिपरेशन शुरू करते हैं, तो हमारे लिए प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, है ना, प्लानिंग बहुत ज़रूरी है। तो आपको पहले बेटा वीकली टारगेट्स मिल जाएंगे कि इस वीक में आप केमिस्ट्री में ये करेंगे, फिजिक्स में ये करेंगे, बायोलॉजी में ये करेंगे, ताकि आप भी अपना वीक उसके अकॉर्डिंग प्लान कर सकें और वो टारगेट्स आप लोग भी अचीव कर सकें जो आपको दिए जाएंगे पूरे करने के लिए। जो सेट ऑफ क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे आप उनको भी अटेम्प्ट कर सकें और साथ में हमारे चल सकें, हमारे साथ में एकदम आप लोग चल सकें। फाइन। अगेन जो एक बहुत बड़ा डाउट, एक बहुत बड़ा क्यूरी बच्चों के दिमाग में रहता है कि मैम स्कूल के साथ किस तरीके से करेंगे, तो बेटा हम जानते हैं कि आपका स्कूल भी है, आपको वहाँ पर भी चैप्टर्स करने हैं, तो बहुत ज़्यादा होच-पोच ना हो, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन आपके दिमाग में क्रिएट ना हो, इसलिए हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे कि आप स्कूल में इलेवेंथ पढ़ रहे हैं, हम यहाँ ट्वेल्थ कर दें और आप बिल्कुल लोडेड हो जाएँ, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। हम लोग भी आपके लिए इलेवेंथ से ही शुरुआत करेंगे, जो आप वहाँ पर पढ़ रहे हैं यहाँ पर आप उसको और ज़्यादा डिटेल में पढ़ लेंगे और नीट के लिए भी प्रिपेयर हो जाएंगे। तो आपके लिए आसान रहेगा। इनफैक्ट स्कूल की पढ़ाई आपको फिर बहुत छोटी सी लगने लगेगी, क्योंकि आप यहाँ पर वो सेम चीज़ एनसीईआरटी तो पढ़ोगे ही पढ़ोगे और डिटेल में कंसेप्ट भी पढ़ोगे, है ना। तो आप लोगों को ज़्यादा लोड नहीं लगेगा, एक तरीके से आप स्कूल आकर रिवाइज भी कर लोगे और एक्स्ट्रा भी पढ़ लोगे। इसीलिए जो 2023 के कोर्सेज चल रहे हैं वो ट्वेल्थ से स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन आपके 2024 के कोर्सेज यहाँ पर इलेवेंथ से स्टार्ट हो रहे हैं। हर एक चीज़ बच्चे, हर एक चीज़ आप लोगों के लिए ही प्लान की गई है, आप लोगों को हेल्प हो सके इस तरीके से ही आपके टारगेट्स बनाए गए, सब कुछ आपके लिए प्लान किया गया है। आपको सिर्फ इतना करना है कि डेली शो अप करना है, कंसिस्टेंट रहना है और अपना एफर्ट शो करना है। बाकी हम मिलके इस जर्नी को तो स्मूथ आप लोगों के लिए बना ही लेंगे। इसीलिए, इसीलिए जो आपके लेक्चर्स भी हम लोगों ने ऑर्गेनाइज करे हैं, जो आपके लेक्चर्स हम लोगों ने यहाँ पे शेड्यूल किए हैं, वो भी इस तरीके से किए हैं कि स्कूल के साथ आप लोगों पे अभी ज़्यादा लोड ना क्रिएट हो। क्योंकि बेटा देखो सिंपल सी बात है, टू इयर्स इनफ टाइम होता है, इनफ टाइम होता है। लास्ट के टाइम में लोग नीट क्रैक कर लेते हैं, आपके पास तो पूरे टू ईयर्स है। बस ये नहीं सोचना है कि यार दो साल है तो कल शुरू करेंगे, कल शुरू करेंगे, बस उसको प्रोक्रेस्टिनेट मत करो। हर दिन एवरी डे काम करो। बहुत कम लोड है, अभी ज़्यादा लोड नहीं है, लेकिन अगर आपने एवरी डे शो अप किया तो टू इयर्स में बहुत मक्खन तरीके से, बहुत स्मूथ तरीके से आपको नीट एकदम हलवा लगेगा कि यार ऐसा कौन सा क्वेश्चन है जो मैं कर नहीं सकती। इतनी बार मल्टीपल टाइम्स आप अलग-अलग तरीके से उनके रिविजन और क्वेश्चन प्रैक्टिस कर चुके होंगे। अब अगर हम लेक्चर्स देख लें तो आप खुद देख लीजिए, ताकि आप लोगों पर लोड ना रहे। एक दिन में आपको सिर्फ टू ही लेक्चर्स करने होंगे, एक दिन में आपको सिर्फ टू ही लेक्चर्स करने होंगे, है ना, है ना। देखिए जैसे अगर मंडे को आपको बायोलॉजी मिल रहा है तो उसके साथ आपको केमिस्ट्री करने को मिल रहा है, ट्यूसडे को आप फिजिक्स के साथ बायोलॉजी करेंगे, वेडनेसडे में आप केमिस्ट्री और फिजिक्स करेंगे। तो दो दिन बायोलॉजी करने के बाद आपको एक दिन का बायोलॉजी से ब्रेक मिल रहा है। आप नोटिस कर पा रहे हैं, एक दिन आपको ब्रेक मिल रहा है। तो आपने सिर्फ वन वन आवर के बेटा, सिर्फ वन आवर का आपका ईच लेक्चर होगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा लोड नहीं आएगा, आप उसको पढ़ेंगे, आप उसकी एनसीईआरटी रीड करेंगे, घर जाने के बाद आपको टारगेट मिलेगा और जो डीपीपीस के क्वेश्चन आपको बोले जाएंगे कि आप सॉल्व कर सकते हैं इस लेक्चर के बाद, आप उसको सॉल्व करेंगे। टारगेट आपका डन हो गया। फिर भी अगर आपका इन दो दिन में कोई बैकलॉग बन जाता है बायोलॉजी का तो आपको वेंसडे मिल रहा है उसको कवर अप करने के लिए। आप थर्सडे और फ्राइडे को बायोलॉजी करोगे तो फिर आपको सैटरडे संडे का गैप मिल जाएगा। तो बहुत ज़्यादा काम तो है ही नहीं, और प्लान भी इस तरीके से किया गया है कि हर, अ, सब्जेक्ट के बीच में आपको टाइम मिले उसका बैकलॉग हाथों हाथ कंप्लीट करने के लिए, ताकि बड़ा सारा बैकलॉग तो हमारा बने ही ना, काम पाइलअप हो ही ना। अब पहले से आप शुरू करो, नई शुरुआत करो तो गलतियों से सीखो, अपने सीनियर्स की गलतियों से सीखो। सबसे बड़ी गलती क्या रहती है कि अब नहीं किया बाद में कर लेंगे, सोच सोच के सोच सोच के एक दो महीने बाद इतना पाइल अप हो जाता है काम कि समझ ही नहीं आता कि शुरू कहाँ से करें, और फिर उस चक्कर में एक महीना और वेस्ट हो जाता है, देखते देखते एंड आ जाता है और किया हमने कुछ भी नहीं होता। तो उन गलतियों से सीखो, अपना बैकलॉग बनने ही मत देना, कुछ पाइल अप होने ही मत देना। जो भी टाइम मिल रहा है उसमें फटाफट से तुरंत से आप लोग कवर अप कर लेंगे जो भी पोर्शन आपका रह जाता है और अपना टारगेट फुलफिल करेंगे। ऐसा तो कुछ अनअचीवेबल टारगेट है ही नहीं, बहुत थोड़े थोड़े एक एक घंटे के आपके लेक्चर्स हो रहे हैं और आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। लेकिन अगर जितना मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ इस तरीके से, इस पैटर्न को फॉलो करते हुए, इतना आपने कंसिस्टेंसी से, कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है, कंसिस्टेंसी से एवरीडे कर लिया ना, तो आपको मेरी तरफ से गारंटी है कि कोई आपको रोक ही नहीं सकता नीट क्रैक करने से। फिर एंड टाइम पे सेल्फ डाउट वाली चीज़ बचेगी ही नहीं। सेल्फ डाउट कब आता है? जब हम कहीं ना कहीं अपने आप को अनप्रिपेयर्ड फील कर रहे होते हैं। अगर आपने इस चीज़ को ढंग से फॉलो कर लिया बेटा, स्टार्टिंग से रेगुलरिटी शो कर दी है ना इस काम में, तो सेल्फ डाउट की तो जगह ही नहीं बचेगी आपकी ज़िंदगी में, बचेगी ही नहीं। आप इतना कॉन्फिडेंट फील करेंगे, राइट। तो बेटा चीज़ें करनी आसान है, प्लानिंग पूरी हम लोग आपके लिए करके ले ही आए हैं, आपको बस हमारे साथ रहना है, शो अप करना है, हर दिन शो अप करना है। एक बहुत बेसिक सी दो चीज़ है जो मैं हमेशा कहती हूँ, एक, take one day at a time. कुछ बच्चे क्या करते हैं, एक दिन में 18 घंटे पढ़ लेंगे, 19 घंटे पढ़ लेंगे कि मुझे आज ही पूरा का पूरा नीट क्रैक करना है, और फिर इतना थक जाएंगे कि अगले एक हफ्ते तक बुक भी नहीं उठा पाते। तो वो भी नहीं करना, ओवरलोड भी नहीं करना अपने आप को। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं कि यार दो ही तो लेक्चर हैं, आज नहीं तो कल 4 लेक्चर लगा लूँगी क्या हो जाएगा, नहीं, उससे भी काम नहीं चलेगा। वो सिर्फ add up add up add up होता जाएगा, और जितना एडअप होगा आप उतना उससे एस्केपिज्म ढूंढोगे। आप आप सोचोगे कि छोड़ो यार अब 8 लेक्चर कौन करेगा, लेकिन 2 लेक्चर करने तो आसान थे ना। इसीलिए बेटा कहते हैं take one day at a time. जितना वो दिन आपसे डिमांड करता है, अभी 2 लेक्चर की हम लोग बात करें तो उतना कीजिए, लेकिन कीजिए हर दिन, हर दिन। कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है कहीं तक भी पहुंचने के लिए। हर दिन धीरे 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 मेहनत करते करते आप एंड पे पहुंचोगे, ठीक है। तो शो करना एवरीडे, शो अप करना एवरीडे। जो भी आपके लेक्चर्स की डिटेल है, जो भी आपका नया लेक्चर आएगा, जैसे आज आपने 2 लेक्चर्स किए, आगे का भी आपका पूरा का पूरा प्लान आपको मिलेगा। कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको इस कोर्स से रिलेटेड चाहिए तो आप Umeed NEET UG के टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल पे क्या रहेगा बेटा, जो आपको डीपीपीज वगैरह है वो भी वहाँ पर मिलेंगी, जो हम यहाँ पर पढ़ेंगे उसका पीडीएफ भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा, है ना, है ना, तो वो भी आपको टेंशन नहीं रहेगी। वैसे हम नोट साथ में बनाएंगे, बट इन एनी वे आपको कुछ भी चाहिए तो पीडीएफ वहाँ पर मिल जाएगा, डीपीपीज वहाँ पर मिल जाएगी। हम जो पीवाईक्यूज एग्जाम्पलर सॉल्व करेंगे ना, उनका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल को तो ज़रूर आप लोगों ने ज्वाइन करना है, ज़रूर आप लोगों ने ज्वाइन करना है। लेक्चर्स की नोटिफिकेशन भी आपको वहाँ पर मिलेगी। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि जैसे ही नया लेक्चर आएगा नोटिफिकेशन आपको पहले ही यहाँ पर पता चल जाएगी कि लेक्चर आने वाला है और आप उसके अकॉर्डिंग अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं। बेसिक शेड्यूल आपके सामने यहाँ पर है ही, एवरीडे वन पी एम और थ्री पी एम आपकी क्लासेस रहेंगी, वन वन आवर का आपका लेक्चर रहेगा। बहुत सिंपल तरीके से, स्मूथ तरीके से आपके लिए पूरी प्लानिंग हुई है। तो बस अब कोई कंफ्यूजन अपने दिमाग में मत रखिएगा, इतना याद रखिएगा कि अपना बेस्टेस्ट एफर्ट देना है और कुछ नहीं सोचना, बस अपना बेस्टेस्ट एफर्ट आपको देना है और हमारे साथ बने रहना है। मिलके सफलता तक हम ज़रूर पहुंचेंगे, हम सफल ज़रूर होंगे, ज़रूर होंगे, ठीक है। Thank you so much, thank you very much. Next class में मिलेंगे बायोलॉजी के लेक्चर के साथ। I will see you there. Thank you, bye bye.